संजीव कौशिक जी, आपसे शुरुआत कर रहे हैं। अब कांग्रेस से भी आप लोगों को गुरेज नहीं है, क्योंकि लग रहा है कि मामला फंस गया है। सीबीआई के सामने केजरीवाल जी की पेशी होने वाली है, सवाल जवाब के लिए बुलाया गया है। एक औपचारिक एक इसे कॉल बताया जा रहा है, लेकिन इतनी तकलीफ में है कि कांग्रेस को भी आप लोगों ने फोन मिला दिया जिनके धुर विरोधी माने जा रहे हैं, जिनका सफाया आप लोगों ने दिल्ली से कर दिया, पंजाब से कर दिया, दोनों जगह पर पानी पी पी कर कोसा, लेकिन अब फोन सीधा mallikarjunkharge, क्योंकि अब इस मामले पर साथ आना ही होगा।
देखिए विवेक भाई, देखने का अपना अपना नजरिया है और विश्लेषण करने का अपना अपना नजरिया है। आपको लगता है कि कांग्रेस ने भी साथ दे दिया है, लेकिन सच बात यह है कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी देश के संवैधानिक संस्थानों का बेजा इस्तेमाल कर रही है और एक एक कर विपक्षी पार्टियों को निशाना बना रही है, निश्चित तौर पे सारी विपक्षी पार्टियां एकजुट होंगी ही होंगी। कोई एक पीड़ित होता तो बात करते। आप नजर उठा के देख लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी ने ईडी और सीबीआई का जिस तरह से इस्तेमाल किया है, किसके ऊपर किया है और कितने प्रतिशत किया है, कन्विक्शन रेट क्या है, वो तमाम चीजें सीधा दिखाई देती है कि भारतीय जनता पार्टी ने विपक्षी पार्टियों को परेशान करने के लिए टूल किट के जैसे इन सारे संस्थानों का इस्तेमाल किया है और उसकी अगली कड़ी है ये। और हो भी क्यों ना, जिस तरह से कांग्रेस पार्टी, आम आदमी पार्टी लगातार पिछले कुछ दिनों से हमलावर है और भ्रष्टाचार में लिप्त देश के प्रधानमंत्री पर सीधे वो आरोप लगा रही है और कह रही है कि नहीं, अडानी के मुद्दे पे आप जवाब दें, सदन नहीं चल।
यानी कौशिक जी, कौशिक जी ये तो आप कह रहे हैं विपक्ष के खिलाफ एक्शन हो रहा है, सरकार कह रही करप्शन के खिलाफ एक्शन हो रहा है। अब करप्शन और विपक्ष एक है तो ये बता दीजिए, या फिर ये बता दीजिए कि जी कुछ कहना चाह रहे हैं, बोलिए।
सरकार तो कहे तो सरकार
हाँ
नहीं, नहीं, सरकार जो कह रही है वो मजाक कर रही है। सरकार जिस तरह से संस्थानों का इस्तेमाल कर रही है, पूरा पूरे हिंदुस्तान के लोग देख रहे हैं कि वो क्या कर रही है सरकार।
जी।
सरकार तो कहेगी कि हम करप्शन के खिलाफ काम कर रहे हैं। करप्शन के खिलाफ काम करने का उनका तरीका क्या है?
जी
अभी दो सप्ताह पहले दिल्ली में बांसुरी स्वराज का नाम आपने सुना होगा, उस मरहूम सुषमा स्वराज की वो बेटी है, वो वो कभी ललित मोदी के लिए वो वकालत करती थी और आज भी करती हैं, और उसको किस तरह से मीडिया से बहुत महत्वपूर्ण पद पे उन्होंने आसीन कराया है दिल्ली में, वो सब लोग जानते हैं।
जी।
तो भ्रष्टाचार से लड़ने का उनका क्या तरीका है वो किसी को बताने की जरूरत नहीं है। मैं किसी एक मुद्दे पे नहीं जा रहा, मैं सीधा ये कह रहा हूँ कि
जी ठीक है जी जी ठीक है। संजीव जी आ रहा हूं आपके पास वापस, मैं इसका जवाब शहजाद से लूं, लेकिन मैं एक सवाल आ, आ, हमारे कांग्रेस के मेहमान सुरेंद्र राजपूत जी हैं उनसे ले लेता हूं।
मैं
सुरेंद्र जी, बीजेपी कह रही है करप्शन प्रोग्रेसिव अलायंस बनने जा रहा है 2024 के पहले, सारा विपक्ष जिनके खिलाफ करप्शन के चार्जेस है वो सब एकजुट हो जाएंगे क्योंकि सबकी दुकान बंद हो गई है।
विवेक भाई, सच बात तो यह है कि दुकान तो अब किसकी बंद होगी किसकी नहीं होगी ये ना हम जानते हैं ना आप जानते हैं, जनता जानती है। लेकिन जनता इसके साथ साथ ये भी जानती है कि अभी तो केजरीवाल जी को एक नोटिस दी जा रही है, विपक्ष को प्रताड़ित करने की बात की जा रही है, लेकिन मीडिया का कोई भी चैनल सत्यपाल मलिक पर मौन है, हमारे 40 शहीदों पर मौन है।
जी हम्म।
हमारे 40 शहीदों को पांच एयरक्राफ्ट क्यों नहीं दिए गए, इस पर मौन है।
हम्म।
इस पर भी मौन है कि क्या नाम, जब सत्यपाल मलिक जी ने कहा कि ऐसी ऐसी चीजें हो गई तो उन्होंने कहा, प्रधानमंत्री जी ने कहा चुप रहो। अगर यहीं पर यह बात किसी विपक्षी खेमे पर हुई होती तो वितंडावाद फैलाया गया होता पूरी तरीके से।
हम्म।
पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी उसका समर्थक मीडिया कहीं ना कहीं इस तरीके से चिल्ला रहा होता है कि हम क्या बताएं।
जी। हम्म।
सच बात यह है कि आज हमारी बहस विपक्ष के ऊपर तो बट नेचुरल है, होनी ही चाहिए कि विपक्ष के ऊपर आप आरोप लगा रहे हैं और जबरदस्ती का आरोप लगा रहे हैं, लेकिन इस पर क्यों नहीं होनी चाहिए कि
नहीं नहीं, विपक्ष के पे बहस नहीं कर रहे, मैं तो करप्शन पे बहस कर रहा हूं। और और सुरेंद्र राजपूत जी, जहां तक 2019 के पुलवामा की बात आप कर रहे हैं, इसमें मुझे याद है कि तकरीबन 300-400 डिबेट्स हो चुकी हैं, 100-150 डिबेट्स तो मैंने की होंगी।
नहीं नहीं, आपने कहा ना, आप, आप सु, सु,
जो आरोप आप लोगों ने लगाए उस आरोप पर भी काफी चर्चा हुई, काफी बातें हुई। जहां तक सत्यपाल मलिक जी की बात करें, उनके तो सिर्फ एक नहीं कई सारे वीडियोस वायरल हो रहे हैं। सिर्फ एक बयान को आप लोगों ने पिक किया, चूंकि वो आप लोगों की राजनीति को सूट करता है। अब मुझे लगता है मेरी बात से आपको कोई ऐतराज होना चाहिए।
नहीं नहीं नहीं, मैं बिल्कुल ऐसा नहीं।
दूसरी बात, एक और जानकारी मैं आपको दे दूं, सत्यपाल मलिक के बयान पर डिबेट तो पाकिस्तान में भी हो रहा है।
पहल मैं, मैं नहीं नहीं मैं, मैं
पाकिस्तान के न्यूज चैनल्स भी कह रहे हैं बहुत बड़ा खुलासा हो गया। मैं इस इस बहस में सुरेंद्र जी आज आना नहीं चाहता।
जी जी बिल्कुल आप विवेक
हम लोग हम लोग एक दिन व्यापक चर्चा कर लेंगे इस पर अगर आप चाहते हैं तो, लेकिन आज करप्शन के मुद्दे पर मैं बात करने के लिए आया हूं।
नहीं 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 एक एक मिनट, एक एक, एक मिनट, एक मिनट।
जी।
आप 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 अगर आप अगर आप अगर अब मुझे बोलने का मौका दें, क्योंकि आपने बड़ी गंभीर बातें कह दी और आप अपने आप को बचाने के लिए या भारतीय जनता पार्टी को बचाने के लिए एक चिर प्रतिष्ठित चिर प्रतिष्ठित जो क्या नाम मुद्दा है पाकिस्तान, वो भी ले आए।
हम्म
आज तक विपक्ष के लोग आरोप लगाते थे, पहली बार उस वक्त का जो तत्कालीन गवर्नर है उसने आरोप लगाया है।
हम्म
गवर्नर जो जम्मू कश्मीर के थे उन्होंने आरोप लगाया और उन्होंने बड़े गंभीर किस्म के आरोप लगाए हैं।
ठीक है। हम्म
उन आरोपों पर अगर चर्चा नहीं होगी, आपने डेढ़ सौ नहीं ढाई हजार डिबेट कर ली, चूंकि विपक्ष के आरोप थे, सब्सटेंशियल कुछ नहीं था।
बिल्कुल। हम्म
आज अगर सत्ता पक्ष का गवर्नर आरोप लगा रहा है, उस पर अगर चर्चा नहीं हो, आप अगर उस पर चर्चा नहीं करेंगे विवेक भाई, ज्वलंत मुद्दा है, देश की एकता अखंडता से जुड़ा मुद्दा है, और बकौल बकौल आपके बकौल आपके कि पाकिस्तान में भी चर्चा हो रही है।
मैं तो कह ही रहा हूं, मैंने चर्चा से कभी मना ही नहीं किया। सुरेंद्र राजपूत जी, मुझे एक बार बता दीजिए, मैंने कहा हो मैं चर्चा नहीं करता, लेकिन मैंने आपको कहा कि जिस दिन इस मुद्दे पर सत्यपाल मलिक के आरोप पर डिबेट होगी उस दिन व्यापक तौर पर चर्चा करेंगे।
नहीं नहीं, आपने आपने आप आपने बचने के लिए, आपने बचने आपने बचने,
लेकिन आज मेरा सवाल यह है कि क्या 2024 में करप्शन बनाम केंद्र एक बड़ा मुद्दा रहेगा?
बहुत सीधी सी बात है, भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी का मीडिया जो चाहेगा वो मुद्दा नहीं होगा, जो जनता चाहेगी वो मुद्दा होगा। आज जनता चाहती है कि क्या नाम सत्यपाल मलिक के बयान पर चर्चा हो। आज जनता चाहती है कि प्रधानमंत्री जी उस पर अपनी चुप्पी तोड़े।
ठीक है
आज जनता चाहती है कि 40 जवान हमारे कैसे मारे गए, 8000 करोड़ के एयरक्राफ्ट आप अपने लिए ले सकते हैं प्रधानमंत्री जी, 20 करोड़ का आप अपने लिए सेंट्रल विस्टा बना सकते हैं।
जी, जनता नहीं चाहती है, जनता नहीं चाहती है, कांग्रेस पार्टी चाहती है।
आप जो है अपने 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 40 जवानों को पाँच एयरक्राफ्ट नहीं दे सकते आज?
आप जी जी ठीक है ठीक है
इस पर चर्चा नहीं होनी चाहिए।
ठीक है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।